Good morning students. Today we will continue our exercise 19.1. So let's start now question number 4. Find the perimeter of the rectangle whose first length equal to 18 centimeter and breadth equal to 10 centimeter. यहाँ पे हमको क्या करना है, पेरीमीटर फाउंड कर, फाइंड करना है। यहाँ पे हमको ये हमको क्या दिया है, rectangle, find the perimeter of the rectangle whose. ये हमको रेक्टेंगल की साइड दी हुई है, length and breadth. Okay student, so start. अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, रेक्टेंगल का फॉर्मूला यूज करेंगे यहाँ पे हम। तो सब मैंने आपको सारे फॉर्मूले लिखवाए थे बेसिक कॉन्सेप्ट में, आपने लर्न करे होंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे रेक्टेंगल का फॉर्मूला लिखते हैं, सॉल्व करेंगे यहाँ पे हम। फॉर्मूला क्या होता है रेक्टेंगल का, perimeter of a rectangle equal to 2 into bracket length plus breadth, bracket close. ये हमारा क्या है, पेरीमीटर ऑफ अ रेक्टेंगल का फॉर्मूला है। इसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे जो भी लिखा हुआ है यहीं पर ही हम इसके नंबर अरेंज करेंगे। इक्वल टू के नीचे इक्वल टू लिखा, टू इंटू ब्रैकेट बनाया। सबसे पहले क्या दिया है, लेंथ दी है। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन में देखिए लेंथ कितनी दी है, 18 सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, 18 सेंटीमीटर। साइन का एक है प्लस का। ब्रेथ कितनी दी है, 10 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, 10 सेंटीमीटर। टू इंटू ब्रैकेट, अब यहाँ पे का का साइन है प्लस का, तो हम इस दोनों का प्लस करेंगे, कितना आएगा, 18 प्लस 10 28, 28 सेंटीमीटर। यहाँ पे ब्रैकेट मत लगाना, आप यहाँ पे ब्रैकेट को नहीं लगाना है। आप क्या लिखेंगे, टू इंटू ट्वेंटी एट का हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करेंगे जब हम इनका टू इंटू ट्वेंटी एट का, तो कितना आंसर आएगा हमारा, ट्वेंटी एट इंटू टू का हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर हमारा कितना आएगा, 56 सेंटीमीटर। आपको ये यूनिट राइट करना कंपलसरी है, अगर आपने यूनिट नहीं लिखी तो आपका 1 मार्क्स कट हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है B, length equal to 26 centimetre and breadth.
equal to twelve centimetre. अब इसको भी सेम ऐसे ही करना है हमको। पहले हम फॉर्मूला लिखेंगे। Perimeter of a rectangle equal to two into length plus breadth equal to नीचे इक्वल टू टू लिखा इंटू लेंथ। लेंथ कितनी दी है? Twenty six centimetre. Twenty six centimetre plus breadth कितनी दी है? Twelve centimetre. Twelve centimetre. Two into दोनों का प्लस किया हमने, ट्वेंटी सिक्स प्लस ट्वेल्व कितना होगा? थर्टी एट। यहाँ लिखा हमने थर्टी एट। हम दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर हमारा कितना आएगा? Seventy six centimetre. Okay student, next see आप होमवर्क में करेंगे।